नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के बाद लगातार एक से बड़े एक फैसले लिए जा रहे हैं। जहां एक तरफ 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियों में लगे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने एक सांसद का पत्ता साफ करने की तैयारी जो है वो कर लिया है। दरअसल हम बात कर रहे हैं सीतामढ़ी लोकसभा चुनाव की सीट को लेकर। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ये साफ-साफ JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में कह दिया है कि 2024 में सीतामढ़ी लोकसभा सीट का जो चुनाव है वो Devesh Chandra Thakur लड़ेंगे। लोकसभा क्षेत्र से 2024 के उम्मीदवार होंगे Devesh Chandra Thakur. JDU कार्यकारिणी की बैठक में सीएम नीतीश ने इसकी घोषणा की है। विपक्षी गठबंधन में अभी अंतिम दौर पर सीट बंटवारा का दौर पर सीटों का बंटवारा नहीं हुआ है, किंतु सीतामढ़ी संसदीय क्षेत्र से JDU की ओर से Devesh Chandra Thakur का प्रत्याशी बनाना तय हो गया है। JDU कार्यकारिणी की बैठक में शुक्रवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसकी घोषणा भी कर दी थी। Devesh Chandra Thakur अभी bihar विधान परिषद के सभापति हैं। सीतामढ़ी सीट अभी JDU के ही कब्जे में है, जहां से सुनील कुमार पिंटू सांसद है। पिंटू हालांकि पिछले कुछ दिनों से वो भाजपा के समर्थन में बोलते हुए नजर आ रहे हैं। bihar में हुए जातीय गणना रिपोर्ट सार्वजनिक होने के बाद सांसद सुनील कुमार पिंटू ने अपनी ही पार्टी की गवर्नमेंट के कार्यकलापों पर प्रश्न खड़ा कर दिया। उन्होंने पीएम मोदी के कार्यों की जमकर तारीफ की। इसके बाद JDU प्रवक्ता नीरज कुमार, मंत्री संजय झा समेत कई नेताओं ने उनके विरुद्ध सवाल खड़े करने शुरू कर दिए। Devesh Chandra Thakur Sitamarhi Loksabha सीट से वो चुनाव लड़ेंगे। ठाकुर सीतामढ़ी से चुनाव की तैयारियों में लग गए हैं। नीतीश कुमार की इस घोषणा के बाद bihar में सियासी माहौल गर्मा गया है। चर्चा प्रारंभ हो गई है कि सीतामढ़ी के मौजूद JDU सांसद सुनील कुमार पिंटू का आखिर क्या होगा। तो जहां एक तरफ अभी भी सीतामढ़ी की जो सीट है वो JDU के कोटे, कोटे में ही है, लेकिन वहां के अभी सांसद सुनील कुमार पिंटू हैं। सुनील कुमार पिंटू bjp में थे, लेकिन जब एनडीए की सरकार bihar में बनी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार bjp के साथ गए, तो वो सीट जो है वो bjp के साथ नहीं बल्कि नीतीश कुमार की JDU पार्टी को मिल गई। उसके बाद सुनील कुमार पिंटू JDU में शामिल हो गए और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उन्हें वो सीट से चुनाव लड़ने का मौका दिया, जिसके बाद उनकी जीत भी हुई। वहीं अब 2024 में उस सीट पर Devesh Chandra Thakur चुनाव लड़ने वाले हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।